दोस्तों, टाइम आजकल किसी के पास भी नहीं है। आप देखिए, पहले हम लोग न्यूज़ पढ़ते थे या फिर हमें कोई भी नॉलेज चाहिए होती थी, हम गूगल पे जाते थे, सर्च करते थे और उसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ते थे, पहले समझते थे उस चीज़ को। अभी क्या होता है, अभी आपको कुछ भी चीज़ चाहिए, आप यूट्यूब पे जाओ, यूट्यूब पे सर्च करो, यूट्यूब पे वीडियो मिला तो बेस्ट है। हम सर्च करने से, पढ़ने से ज़्यादा वीडियो देखना पसंद करते हैं। और अब जो चल रहा है, ज़्यादा अभी जो ट्रेंड में आ रहा है, अब हम लोग वीडियो देखना भी पसंद नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो देखने में आजकल दोस्तों मैं आपको बताऊं, ऑडियंस रिटेंशन बहुत कम हो चुके हैं चैनल के। लोग 8 से 10 सेकंड किसी वीडियो पे ज़्यादा नहीं टिकता। अगर 8 से 10 सेकंड के अंदर उसके मतलब की चीज़ मिली वीडियो में, तब तो वो पूरा वीडियो वॉच करेंगे या आधा वीडियो वॉच करेंगे। लेकिन अगर 8 से 10 सेकंड के अंदर आप नहीं बता पा रहे हो, यूजर को कन्विंस नहीं कर पा रहे हो, उस वीडियो में रोक नहीं पा रहे हो, मतलब आपके वीडियो कंटेंट में दम नहीं है, ठीक है। तो इसलिए लोग को रोकना वीडियो पे बहुत मुश्किल हो चुका है। इसीलिए ज़्यादातर लोग माइग्रेट हो रहे हैं म्यूजिक एप्लीकेशन की तरफ या फिर कह लीजिए ऑडिबल एप्लीकेशन की तरफ। जो इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था ऑडिबल, ऑडिबल एप्लीकेशन के बहुत सारे फीचर्स को, क्योंकि ऑडिबल एप्लीकेशन या फिर ये कह लीजिए कि म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन, ये एक ऐसा एप्लीकेशन है जहां पे आप अपने ऑडियंस को रोक सकते हैं ना चाहते हुए भी। अब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कैसे, और बहुत सारे फीचर्स के बारे में बताऊंगा, मैं आपको रीज़न दूंगा कि क्यों आपको एक म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन बनवाना चाहिए और इसमें इसका मोनेटाइजेशन मॉडल क्या है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप, आपको मैं बता दूं कि जब भी मतलब म्यूज़िक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन ऐसा है ना कि जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं या कोई भी काम कर रहे होते हैं, उस टाइम म्यूज़िक चलाना हमें बहुत ज़्यादा पसंद रहता है, ठीक है। और म्यूज़िक एप्लीकेशन ऐसा नहीं है कि दोस्तों मार्केट में बहुत ज़्यादा है, ठीक ठाक है, अच्छे खासे हैं, ठीक है। और कुछ ऐसे एप्लीकेशन है जहाँ पे सभी लैंग्वेज के एप्लीके मतलब सॉन्ग्स वगैरह मिल जाते हैं, ठीक है। स्टिल यूज़र्स क्या करते हैं कि एक ऐसे एप्लीकेशन को वो डाउनलोड करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोगों को कि उसमें उसी कैटेगरी के म्यूजिक्स हों और जो वो चाहते हैं वही म्यूजिक्स उनको वहाँ पे मिले, ठीक है। अब म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन बनवाने से मेरा मतलब ये है कि आप यहाँ पे ऐसा नहीं कि सिर्फ म्यूजिक डालिए, आप वहाँ पे मोटिवेशनल सॉन्ग डाल सकते हैं, मोटिवेशनल वीडियोस के ऑडियो डाल सकते हैं वहाँ पे जो ऑलरेडी यूट्यूब पे हैं, ठीक है। उसके बाद में आप वहाँ पे बिजनेस से रिलेटेड टॉक कर सकते हैं, स्टोरी बता सकते हैं, ये सब कुछ आता है म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन में, ठीक है। तो म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन सिर्फ मेरा मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ गाने उसमें डालो, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी कैटेगरीज हैं जो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो आइए दोस्तों आपको मैं पॉइंट वाइज बताता हूँ, हर एक पॉइंट पे मैं बात करूंगा आज। सबसे पहले बात करते हैं हमें एक म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन क्यों बनवाना चाहिए। दोस्तों म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन के अंदर कंपटीशन कम है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे अर्निंग ज़्यादा होती है। अर्निंग अब क्यों ज़्यादा होती है ये मैं आपको बताता हूँ। म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन ऐसा एप्लीकेशन है जहाँ पे आप अपने हिसाब से नेटिव ऐड को थोड़ा डिज़ाइन करके ऐड कर सकते हो, ठीक है। म्यूज़िक ऐसा आप अगर आप ऐसा एप्लीकेशन बनवाते हो, म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन, अगर आप इसमें ऐसे कंटेंट डालते हो, यानी कि ऐसे म्यूजिक डालते हो जो यूजर्स बहुत पसंद करते हैं, यूनिक थोड़ा इसमें music डालिए, तो डेफिनेटली आपका अच्छा खासा application चलेगा, आप अर्निंग अच्छी कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऑडियंस को रोक भी सकते हो। ये कुछ रीजंस है जिसकी वजह से आपको music Streaming application बनवाना चाहिए। और एक स्ट्रॉन्ग रीजन देता हूँ, music application अगर आपने इसमें कंटेंट डाला है वो प्रीमियम कंटेंट है, और उस कंटेंट जैसे एग्जांपल के तौर पे आपने इसमें कुछ बुक्स ऐड कर दिए, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, समझ चलिए कि आपने एक music application बनवाया और उस application के अंदर आपने टेन ऐसे music डाले हैं जो और कहीं भी अवेलेबल नहीं है। उस टेन वो टेन music बहुत स्ट्रॉन्ग music है, या फिर उस टेन music के अंदर आपने मोटिवेशनल सॉन्ग्स ऐड किए हैं, या फिर उस टेन music के अंदर आपने कुछ स्टोरीज बताई हैं जो कि बहुत प्रीमियम और अच्छी है, लोगों को पसंद आ रही है, तो उसको आप सेल कर सकते हो और अच्छा खासा अर्न कर सकते हो। क्योंकि आप सभी को पता है, हमें कोई अगर सॉन्ग पसंद आ जाए उसको सुनने के लिए हम लोग दस बार यूट्यूब पे जाके उसको वॉच करते हैं, सुनते हैं, हमें अच्छा लगता है। Music हमारे music जो है ना दोस्तों, हमारी ज़िंदगी से, हमारी लाइफ से जुड़ा हुआ रहता है। तो इसलिए अगर वो टेन आपके प्रीमियम है तो आपको अमाउंट अच्छा खासा मिलेगा और कंटिन्यू मिलता रहेगा, वो रिकरिंग अमाउंट रहता है, हर टाइम आने वाला अमाउंट रहता है वो, ठीक है। तो ये स्ट्रॉन्ग रीजंस है कि आपको application डेवलप करना चाहिए। अब दोस्तों मैं सेकंड पॉइंट पे आता हूँ, types of the music streaming application. Music streaming application दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्रीमियम, दूसरा होता है फ्रीमियम, ठीक है। प्रीमियम यानी कि आपने पेड music रखे हैं सबको, ये दोनों ही चीज़ें आप अपने application में ऐड कर सकते हो सिंगल ऐप में भी, ठीक है। बट ज़्यादातर जो मार्केट में चलते हैं, एग्जांपल के तौर पे ऑडिबल application है तो Music Streaming application, लेकिन वो प्रीमियम है, ठीक है। गाना गाना फ्रीमियम application है, वहाँ पे फ्री में आपको गाने मिलते हैं, लेकिन वहाँ पे एड्स जो आते हैं उनसे अच्छी खासी अर्निंग हो जाती है। एड से भी Music Streaming application में अच्छी खासी अर्निंग इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पे जब जो प्लेयर रहता है वो थोड़ा कस्टमाइज थोड़ा कस्टमाइज अगर आप बनाते हो तो वहाँ पे एड भी ऐसा आप डाल सकते हो, मतलब यूजर्स को पता ही नहीं चलेगा कि वो एड है। और music जो रहता है इसके अंदर आप ऑडिबल ऐड को भी डाल सकते हो, या फिर किसी चीज़ को स्पॉन्सर कर सकते हो अगर वो music आपका अच्छा, मतलब आपका application अगर अच्छे यूजर्स हैं, आपके पास एक्टिव अच्छे यूजर्स हैं तो तो इस टाइप के होते हैं मतलब। और ये टाइप्स रहते हैं Music Streaming application के, फ्रीमियम एंड प्रीमियम। फीचर्स आपको क्या डलवाना चाहिए अगर आप एक Music Streaming application बनवाते हो तो मेरे हिसाब से जो मुझे ऐसा लगता है, अगर आप चाहो तो और भी इसमें फीचर्स ऐड कर सकते हो। फर्स्ट लॉगिन स्क्रीन होना चाहिए ताकि यूजर्स का डाटा प्ले सको, सर्च बार होना चाहिए ताकि यूजर सर्च कर सके वहाँ पे music, वहाँ पे प्लेलिस्ट क्रिएट करने का ऑप्शन होना चाहिए यूजर के लिए, ऑफलाइन मोड होना चाहिए क्योंकि हर किसी के पास हर टाइम नेट अवेलेबल नहीं होता है। ज़्यादातर हम भी यही चाहते हैं कि अगर हम कुछ काम कर रहे हैं या फिर अगर हमें कोई music पसंद है तो हम उसे ऑफलाइन भी सुन सकें, तो ऑफलाइन मोड ज़रूर डालिए उसके अंदर। डाउनलोड मतलब डाउनलोड मोड मत डालिए, ऑफलाइन मोड डालिए ताकि यूज़र बार बार आपके application को ओपन करे, ठीक है। और सोशल शेयरिंग, यस, अगर उसको music पसंद आ रहा है तो वो application का लिंक शेयर कर सके, सोशली शेयर कर सके आपके application को, ठीक है, वो फीचर ज़रूर डालिए। कस्टमाइज्ड music प्लेयर, जैसे मैंने आपको लास्ट पॉइंट पे बताया कि music प्लेयर को इस तरीके से कस्टमाइज कीजिए वहाँ पे आप ऐड भी डाल सको, तो थोड़ा प्लेयर को कस्टमाइज कीजिए, ठीक है। ये कुछ फीचर्स थे। अब बात करता हूँ मैं कि music Music Streaming application अगर आप बनवाना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस क्या है, कैसे आप स्टार्ट करोगे। सबसे पहले तो दोस्तों ऐसे application में ज़्यादातर डिमांड क्या है मार्केट में, प्रीमियम लोग ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं या फ्रीमियम लोग ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ये आपको डिसाइड करना है। अगर आपके कंटेंट में दम है, सच में आप ऐसे music डाल रहे हो जो कहीं और अवेलेबल नहीं है, तो मैं सजेस्ट करूँगा प्रीमियम application बनाइए। स्टार्टिंग के दो तीन music फ्री दीजिए, बाकी के पेड रखिए, ठीक है। उसके बाद में make a list of required feature. Yes, दूसरा पॉइंट है ये, एक्चुअली मेरे फोर्थ पॉइंट को 4.2 ये पॉइंट है कि make a list of required feature. आपके application में आपको क्या क्या फीचर चाहिए, पेमेंट गेटवे चाहिए, उसमें बाकी के जो थर्ड पॉइंट पे मैंने फीचर्स बताया उसके अलावा क्या फीचर चाहिए पहले आप खुद डिसाइड कीजिए, ठीक है। उसके बाद में आप तीसरे पॉइंट पे 4.3 में आप अच्छी टीम हायर कीजिए, डेवलपमेंट टीम। मैं कभी ये नहीं बोलता दोस्तों कि आप मेरा Template से ही application बनवाइए। अगर आपको अच्छी टीम मिलती है, हमसे भी अच्छी टीम मिलती है, आपके नियर बाय मिलती है, वहाँ भी बनवा सकते हैं, बट एटलीस्ट मुझसे ये समझ के जाइए ताकि वहाँ पे जाके आप कंफ्यूज ना हो जाएं, क्योंकि अगर आप नॉन टेक्निकल हो दोस्तों तो developer आपको क्या बोलेगा क्या समझाएगा आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो अच्छे स्किल्ड इंजीनियर जिनके पास दिमाग हो, अच्छे से आपके application को समझे, इमेजिनेशन पावर स्ट्रांग हो, वरना कुछ developer ऐसे भी होते हैं जिनको आ, मतलब आप क्या बता रहे हो और वो समझ कुछ और जाते हैं, ठीक है, ऐसा होता है। और उसके बाद में आप ये जो ये जो पॉइंट है ना दोस्तों, develop the MVP version of your mobile streaming application, इस पॉइंट को समझने के लिए ये 4.4 पॉइंट, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, ये जो पॉइंट है दोस्तों, इस पॉइंट को समझने के लिए आपको मेरा MVP वर्जन, ये जो मेरा नेक्स्ट वीडियो है वो आपको समझना पड़ेगा। ये जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, एक्चुअली मैं जब वीडियो बनाता हूँ तो कंटिन्यूसली 3-4 वीडियोस बनाता हूँ, तो हो सकता है ये MVP वाला वीडियो मेरा इसके एक दिन पहले या एक दिन बाद आएगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों ये, इससे आपके application development का कॉस्ट बहुत कम हो जाएगा, तो ये ज़रूर वीडियो वॉच कीजिएगा, ठीक है। आ, मैं ये बताऊँगा मेरे नेक्स्ट वीडियो में ये वाले पॉइंट को। खैर, don't, do not forget to add a module to get the user feedback and pro features. Yes, ये फीचर आपको कभी मिस नहीं करना चाहिए फीडबैक वाला। और मैं हमेशा मेरे वीडियोस में कहता हूँ कि आप यूजर्स की फीडबैक को फीड फॉरवर्ड में कन्वर्ट कीजिए, वो आपको सिग्नल देते हैं कि ये फीचर्स चाहिए, फटाफट उस फीचर्स को ऐड कीजिए। वो वही प्रो फीचर्स रहते हैं एक्चुअली आपके लिए, जो यूजर को चाहिए वो ऐड किया आपने, वो यूजर क्यों आपके application को छोड़ के किसी अदर application पे जाएंगे। Make sure that your app get regular update and maintenance. जैसे कि मैंने हर वीडियो बताता हूँ कि application को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों। अगर आप अपने application को मेंटेन नहीं कर पा रहे हो ना, तो यूज़र आएंगे चले जाएंगे, आएंगे यूज़र आते हैं दोस्तों, ऐसी बात नहीं कि application बनवाने के बाद यूज़र नहीं आते हैं। application बनवाने के बाद यूज़र्स बहुत आते हैं, बल्क में यूज़र आते हैं, लेकिन उन यूज़र्स को रोकना यही तो बड़ी समस्या है ना। आप उनको रोक के रखो, क्योंकि वो रुकेंगे तभी आप अर्न कर पाओगे, तो रोक के रखना ये बड़ी समस्या होती है और इसको आपको समझना है, ठीक है। चलिए दोस्तों फिफ्थ पॉइंट पे आता हूं मैं। फिफ्थ पॉइंट है ये जो मैं best 3 way to monetize your music streaming application. आप इन तीन तरीकों से अपने music application को मोनेटाइज कर सकते हो। पहला है एड्स, एड्स के थ्रू आप मोनेटाइज कर सकते हो। सेकंड है सब्सक्रिप्शन प्लान, यस जैसे मैंने आपको बताया अगर आपका application या फिर आपका कंटेंट प्रीमियम है तो उसे प्रीमियम रख सकते हो। तीसरा sponsored songs and ads, sponsored song लिया तो आप उसको वहाँ पे अपने application पे डालने का अमाउंट ले सकते हो जिससे भी आप सॉन्ग ले रहे हो, ठीक है।
और आप उसमें स्पॉन्सर्ड ऐड भी डाल सकते हो, ऑडिबल ऐड डाल सकते हो आप उसके अंदर। ये तीन चार चीज़ें जो हैं आप अपने एप्लीकेशन के अंदर मोनेटाइजेशन मॉडल के वे में यूज़ कर सकते हो और अर्निंग अच्छी खासी कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। म्यूजिक स्ट्रीमिंग एप्लीकेशन आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। खैर कॉस्ट की बात करूँ तो ज़्यादा कॉस्टली नहीं रहता है दोस्तों ये application. Music streaming application depend करता है कि रिक्वायरमेंट क्या, अगर आप प्रो फीचर्स उसमें डलवा रहे हैं तो अराउंड 1.5 लाख तक जाएगा। अगर आप जो मैंने आपको बताया ये फीचर्स आपको 75,000 में भी फीजिबल है, पर मैं आपको बता दूं ऐसे एप्लीकेशंस मार्केट में टेम्पलेट्स भी अवेलेबल है, तो आप 10,000 15,000 में भी ऐसे एप्लीकेशन बनवा सकते हो। तो आई होप दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जो बनवाना चाहते हैं उनके पास शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।